CCS की तरफ से पिचासी हज़ार करोड़ की डील फाइनल हुई है और ये जो स्टॉक है इनमें एक दिन में ही दो दो परसेंट का रिटर्न देखने को मिल रहा है। तो अब अनुमान ये लग रहा है कि एक साल में यहाँ से हम कितना रिटर्न ले सकते हैं। तो hello and welcome back to Asset Guide YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि CCS ने जो पिचासी हज़ार करोड़ की Defense Deal की है वो किस किस सेक्टर में की गई है, कौन कौन से स्टॉक उससे जो है ज़्यादा बूम करेंगे, किस किस स्टॉक में हम जो है ज़्यादा रिटर्न ले सकते हैं। तो जैसा कि आप चित्र में देख रहे हैं यहाँ पर ड्रोन से रिलेटेड है, तो ये डिफेंस की डील हुई है, नरेंद्र मोदी ने जो है इसकी अगुवाई की है। तो CCS के जो ये है इनके बारे में सारी डिटेल देख लेते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम CCS देख लेते हैं क्या है। तो ये Cabinet Committee on Security है और Cabinet Committee on Security का मतलब होता है सिक्योरिटी यानी कि हमारी, जैसे ये ये है हमारा देश, एक एक तरीके से इस तरीके से देख लो, मैं इतनी ड्राइंग नहीं बना पा रहा, ये जैसे मान लो कोई देश है तो इसकी जो सिक्योरिटी का जिम्मेदारा जिम्मेदारी जिस पर रहती है उसको सिक्योरिटी कहते हैं। तो इस सिक्योरिटी की सुरक्षा के लिए एक कमेटी बनाई जाती है जिसको Cabinet Committee on Security बोला जाता है। तो ये हर बार डिफेंस का बजट तय करते हैं कि हम कितना जो आ, कितनी कितना बजट रखेंगे इस बार सिक्योरिटी में। तो Cabinet Committee की इस डील पर जो है इस बार Predator drone परचेज करने की बात हुई है, तो उसके बारे में आज हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो CCS कमेटी यानी कि Cabinet Committee on Security, इसके बाद चलिए चलते हैं अपने टॉपिक पर। डील जो हुई है वो क्या हुई है, किस तरीके की डील यहाँ पर हमें देखने को मिली है, किस कंट्री के साथ ये डील हुई है। तो Cabinet Committee की डील जो है 51 Predator drone परचेज करने की डील हुई है और इस डील की कीमत पिचासी हज़ार करोड़ रुपए रखी गई है और ये DEAL यूएसए के साथ हुई है जिसमें 51 Predator drone मिलेंगे ये एयरफोर्स के लिए। और इस एयरफोर्स इस ड्रोन का ये बेनिफिट है कि इसमें पहली बात तो ये ह्यूमन लेस है, यानी कि इसमें कोई भी पायलट बैठना बैठता नहीं है, इसको रिमोट कंट्रोल के थ्रू चलाया जा सकता है और ये न्यूक्लियर वेपन ले जाने में सक्षम होता है। इसके साथ साथ ये मिसाइल अटैक और गाइडेड अटैक जो है इसकी एक्यूरेसी काफ़ी ज़्यादा एडवांस है, तो ये वेपन जो है इसलिए काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाता है। तो अभी आपने देखा होगा जैसे इसराइल जो है वो ईरान में या दूसरे लेबनान में, इन कंट्री में जो मिसाइल अटैक कर रहा है वो मेजोरिटी में इसी टाइप के Predator drone के मदद से कर रहा है, क्योंकि ड्रोन पहले जाता है, ऐसा लगता है जैसे कोई ड्रोन उड़ रहा है, फिर ये अपना टारगेट सेलेक्ट करता है और उसके बाद वहाँ पर मिसाइल से अटैक करता है। इनकी एक्यूरेसी ये है कि जल्दी से डिटेक्ट नहीं होते। दूसरी बात, स्पीड काफ़ी हाई इनकी रहती है। तीसरी बात यह है कि अगर कोई इस पर काउंटर अटैक भी होता है तो इसमें केवल आ, केवल ड्रोन ख़त्म होता है। यहाँ पर हमारा जो पायलट है या फाइटर जेट के जैसे पायलट हैं तो वो काफ़ी सेफ रहते हैं। तो ये काफ़ी जो है सुरक्षित अटैक माना जाता है Predator drone के थ्रू। तो इस इसमें जो है लगभग फिफ्टीन पंद्रह जो है नेवल सी जो होते हैं ना, समुद्री आ, समुद्री जो आ, सैनिक हैं उनके लिए भी ये दिए जाएंगे। जैसे इसमें 51 जो Predator drone है ये तो एयरफोर्स के लिए रहेंगे, यहाँ पर 15 नेवल शिप के लिए भी यहाँ पर ड्रोन जिनको आ, जिनको जैसे जिनको जो है आईएनएस या विक्रांता जैसे जो जलीय पोत हैं उनसे उन पर तैनात किया जाएगा और वहाँ से भी अटैक करने का यहाँ पर क्षमता जो है ऐड की जाएगी। चलिए आगे देख लेते हैं अगला पॉइंट। तो इनसे कौन-कौन से सेक्टर इम्पैक्टेड होंगे, यानी किस किस सेक्टर पर इस डील का इम्पैक्ट पड़ेगा और कौन से वो शेयर हैं जिनके प्राइस में एक ही दिन के अंदर डील फाइनल हुई और उधर हमें देखने को मिला दो और दो परसेंट से ज़्यादा का उछाल। तो पहला सेक्टर जो स्टॉक है वो है Bharat Dynamics Limited, B D L. Bharat Dynamics Limited में लिमिटेड का शेयर जो है इससे काफ़ी अच्छा, क्योंकि ये कहीं ना कहीं मिसाइल बनाते हैं और ड्रोन को चलाने के लिए आपको किस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी, मिसाइल, ड्रोन में मिसाइल लगानी पड़ेगी। और यहाँ पर है मैगजोन डॉक शिपयार्ड लिमिटेड, ये ट्रांसपोर्ट से रिलेटेड है, डिफेंस का ट्रांसपोर्ट इसी के द्वारा होता है। अगला है पारस डिफेंस लिमिटेड और उसके बाद H L Hindustan Aeronautics Limited और इसके बाद गार्डन रीच, ये भी जो है डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग से रिलेटेड कंपनी है। तो इन सभी के स्टॉक में काफ़ी अच्छा उछाल देखने को मिल रहा है। सभी के बारे में हम डिटेल में इनका टेक्निकल चार्ट भी देखेंगे कि बाइंग की पोजीशन कैसी है, क्योंकि टेक्निकल डाटा देखना भी उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना कि फंडामेंटल देखना होता है। तो चलिए टेक्निकल एनालिसिस कर लेते हैं और तभी हमें एग्जैक्टली पता चलेगा कि किस चार्ट में कितना पोटेंशियल है। सबसे पहले हम देख लेते हैं भारत डायनामिक्स लिमिटेड का। तो भारत डायनामिक्स लिमिटेड का टेक्निकल चार्ट जो है पिछली सपोर्ट, पिछले रेजिस्टेंस को सपोर्ट मानकर 1000 के प्राइस से एक ही दिन में बढ़कर बारह सौ इक्कीस रुपये पर बंद हुआ है। और यहाँ पर अगर देखा जाए तो ये आने वाले दो चार महीने के अंदर ही जो 2000 का 2000 का जो टारगेट है वो अचीव कर सकता है। दूसरी बात ये, यहाँ पर हम कोई भी स्टॉक रिकमेंडेशन नहीं कर रहे, ये केवल एजुकेशन पर्पज के लिए है, लर्निंग के लिए है। अगर आप इन स्टॉक में निवेश करते हैं वैसे तो कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि अच्छे स्टॉक हैं, डिफेंस के स्टॉक हैं, सारे पब्लिक सेक्टर कंपनी है, अच्छी कंपनी है, लेकिन फिर भी आप अपने जो फाइनेंशियल एडवाइज़र हैं उनसे एडवाइस लें, खुद की भी रिसर्च करें और उसके बाद ही इसमें जो है पैसा डालने की कोशिश करें। लेकिन फ़िलहाल हम यहाँ पर देख रहे हैं technical chart Bharat Dynamics Limited का, तो यहाँ पर हमें जस्ट डबल होता हुआ कुछ टाइम के अंदर ही प्रीमियम नज़र आ रहा है, यानी कि आप एक हज़ार बारह सौ रुपये का स्टॉक परचेज करते हैं तो जल्दी आपको एटीन थाउजेंड का ब्रेकआउट देखने को मिलेगा और यहाँ पर हम दो हज़ार तक का टारगेट जल्दी ही अचीव कर सकते हैं। अगला देख लेते हैं चार्ट, ये है Mazagon dock ship builders limited. तो ये शिप बनाने वाली कंपनी है, इनका प्राइस चल रहा है अभी चार हज़ार से ये रिटर्न चार हज़ार की सपोर्ट लेकर ये प्राइस जो है ऊपर चला, चार हज़ार के आसपास ट्रेड कर रहा था, चार हज़ार तीन सौ चौरासी एक ही दिन में गया ये। और यहाँ पर इसका जो टारगेट है वो लगभग साढ़े छः सात हज़ार के आसपास का टारगेट है।
इस ब्रेकआउट के बाद ये 7000 तक जाएगा, लेकिन 6000 तो यहाँ पर मानकर आप चल ही सकते हैं टेक्निकली जो है यहाँ पर अगर देखा जाए तो। अगला चार्ट देख लेते हैं, उसका टेक्निकल एनालिसिस भी हम करेंगे। तो ये है Paras defence and space technology limited. यहाँ पर ये स्टॉक जो है 1000 का लो लगा चुका है, करेक्शन फेज कंप्लीट हो चुका है, बाइंग का गुड अपॉर्चुनिटी है और यहाँ से हमें इसको 1000 से लगभग 1800-1900 का टारगेट इस स्टॉक में भी देखने को मिल सकता है। पिछले डाटा के हिसाब से देखें तो ये अपने रेजिस्टेंस से सपोर्ट लेकर यहाँ पर ब्रेकआउट होकर ऊपर गया, अब करेक्शन करके ऊपर जा रहा है, तो इसमें भी हमें बड़े टारगेट, अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करते हैं तो इसमें आप जो है काफ़ी अच्छा रिटर्न कर सकते हैं, मल्टी बैगर भी ये स्टॉक साबित हो सकता है। अगले टेक्निकल डाटा की तरफ चलते हैं, अगला चार्ट देख लें हैं। ये है garden green ship and engineers limited करके, इनका स्टॉक लगभग 1500 के प्राइस से ऊपर चलना शुरू किया है, अभी 1748 1750 के आसपास है और यहाँ पर जो हमें नेक्स्ट टारगेट देखने को मिलेगा वो three thousand, three thousand five hundred तक का। ये ज़्यादा इसमें टाइम भी नहीं लगना, लगभग एक साल के अंदर ही आप यहाँ से भी अपना अच्छा खासा टारगेट बुक कर सकते हैं। अगला हम स्टॉक देख लेते हैं, वैसे तो लगभग कंप्लीट ही हो गए हैं। एक और है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड HAL। तो HAL एयर एरोस्पेस या आप कह सकते हैं हवाई जहाज़ बनाने वाली कंपनी है। तो यहाँ पर भी इनका प्राइस चार हज़ार के आसपास चल रहा है, चार साढ़े चार हज़ार। अगला टारगेट छः हज़ार का है और ये जल्दी ही अचीव होगा। और ग्रोथ आप देख सकते हैं किस तरीके से। तो ये सभी जो चा-, चार्ट हमने यहाँ पर देखे सभी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी है। टेक्निकली अभी जो मार्केट में करेक्शन आया था उसमें काफ़ी अच्छा करेक्शन यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर F I I, D I I और इंस्टीट्यूशंस और प्रो ट्रेडर्स टाइप के जो लोग होते हैं वो अपनी पोजीशन बनाएंगे या बना सकते हैं। उसी बेसिस पर हमें भी उनके फुटप्रिंट को फॉलो करते हुए अच्छे टाइम पर इसमें एंट्री मिल रही है, अच्छे करेक्शन पर ये सारी सभी चीज़ें हमें परचेज करने को मिल रही हैं। तो काफ़ी बढ़िया है, काफ़ी जल्दी यहाँ से हमें टारगेट अचीव होगा। आप सेकंड लार्जेस्ट जो पिछला हाईएस्ट पॉइंट है वहाँ तक का टारगेट इनसे जल्दी ही अचीव कर पाएंगे, मुश्किल से six month max to max one year. तो इतने टाइम के अंदर तक आप इसे होल्ड कर सकते हैं। वैसे भी सारी पब्लिक सेक्टर कंपनी है, गवर्नमेंट सपोर्ट कर रही है, तो इतनी ज़्यादा कोई दिक्कत वाली या घबराने वाली बात नहीं है। फिर भी अपना टेक्निकल एनालिसिस ज़रूर करें, खुद का रिसर्च भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। फिलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप वॉचिंग Asset Guuide.